हाय दोस्तों, स्वागत है आपका पैशन कंपटीशन में। सीटेट के प्रीवियस ईयर पेपर के सीरीज में आज हम लोग डिस्कस करेंगे 3 जनवरी 2022 के हुए पेपर को। इसमें हम लोग सीडीपी पोर्शन को डिस्कस करेंगे। तो आइए बिना देर के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है, समकालीन विचारधाराओं के अनुसार बाल विकास की प्रक्रिया। पहला है, सभी बच्चों के लिए एक समान है और सभी बच्चे एक निश्चित आयु तक आते आते विशिष्ट निर्धारित लक्ष्य अवश्य प्राप्त कर लेते हैं। तो यह तो गलत है, क्योंकि किसी भी बच्चे के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता कि हाँ यह इस एज पर पहुंचकर अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेगा। कुछ हद तक पूर्वा पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, किंतु एग्जैक्टली नहीं कहा जा सकता कि नहीं हाँ यह बच्चा इस लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेगा। दूसरा है, बहुआयामी है, क्योंकि बच्चे विभिन्न प्रकार के संदर्भों में पलते बढ़ते हैं। तो यह तो सही है हमारा, ठीक है, क्योंकि बच्चे विभिन्न प्रकार के संदर्भों में क्या पलते बढ़ते हैं और जो विकास होता है वह बहुआयामी होता है। बहुआयामी विकास में बालक के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक आदि विकास के आयाम आते हैं। बहुबीमा बहुमुखी विकास के अंतर्गत बालक के किसी एक क्षेत्र या पक्ष पर विचार न करके सभी पक्षों पर समान रूप से विचार किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू हमारा सही होगा। अगर हम ऑप्शन नंबर थ्री की बात करें, का पूर्वानुमान बिल्कुल नहीं लगाया जा सकता, तो गलत है, बल्कि कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। चौथा है, सिर्फ माता पिता से प्राप्त आनुवंशिक गुणों द्वारा ही निर्धारित होते हैं, तो यह भी गलत है, क्योंकि इसमें आनुवंशिकता और पर्यावरण यानी कि हमारे इन्वायरमेंट दोनों का ही रोल होता है, पर्टिकुलर किसी एक का रोल नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर टू सही है। आइए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है कि विकास का रिक्त स्थान सिद्धांत बताता है कि गामक कौशलों का विकास शरीर के मध्य से आरंभ होकर शरीर के सिरों की ओर बढ़ता है। तो कौन सा बताता है, घुमावदार, विशिष्टता, अधोगामी या शीर्षगामी? तो यह अधोगामी सिद्धांत बताता है, जिसे इंग्लिश में प्रॉक्सिमो डिस्टल थ्योरी कहा जाता है। ठीक है, विकास के दो दिशाएं होती हैं, एक होता है आपका प्रॉक्सिमो डिस्टल, दूसरा होता है आपका सेफेलोकॉडल। तो यह जो अधोगामी सिद्धांत होता है यही बताता है कि विकास कैसा होता है, वह केंद्र से बाहर की ओर होता है, सेंटर टू फार होता है। ठीक है, यानी कि बच्चे का सबसे पहले क्या विकास होगा, केंद्र, यानी कि उसकी जो रीढ़ की हड्डी है, उसका हृदय, फिर उसके बाद उसकी भुजाएं और फिर धीरे धीरे उसकी उंगलियों का विकास होगा। ठीक है, अगर बात करें हम लोग शीर्षगामी सिद्धांत का, तो यह कहता है कि बच्चे का सबसे पहले सिर का विकास होता है, फिर उसके बाद धीरे धीरे उसके पैर का विकास होता है, यानी कि यह जो विकास है वह हेड टू टॉय जाता है और अधोगामी सिद्धांत आपका सेंटर टू फार जाता है।
ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि विकास की किस अवस्था में बच्चे कल्पनाशीलता वाले खेल में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं? शैशवावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था या किशोरावस्था। इसका सही जवाब है आपका अर्ली चाइल्डहुड, यानी कि प्रारंभिक बाल्यावस्था। ठीक है, इसमें क्या होता है, बच्चे कल्पनाशीलता वाले खेल में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। अगर बाल्यावस्था की बात करें तो यह दो भागों में बांटा गया है, एक प्रारंभिक बाल्यावस्था, दूसरा उत्तर बाल्यावस्था। प्रारंभिक बाल्यावस्था में बच्चे का जो एज होता है वह दो से छः वर्ष होता है और उत्तर बाल्यावस्था में बच्चे का जो एज होता है वह सात से बारह वर्ष होता है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। निम्न में से कौन से बच्चों के समाजीकरण की द्वितीयक संस्थाएँ हैं? तो हर साल समाजीकरण से एक से दो क्वेश्चन फिक्स है आपका, सीटेट में पूछा ही जाता है, बहुत बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अगर प्राथमिक कारण की बात करें तो आपका परिवार आता है और परिवार के साथ अगर आस पड़ोस भी आ जाए तो वह भी प्राथमिक कारक में गिना जाता है। ठीक है, और बाकी जितनी भी संस्थाएं हैं सब आपके द्वितीय कारक में आता है। तो आपका मीडिया हुआ, धार्मिक संस्थाएं, विद्यालय हुआ, ये सब द्वितीय कारक में होगा, यानी कि दूसरा, तीसरा, चौथा ऑप्शन सही है। किंतु इन चारों में से किसी में भी दूसरा, तीसरा, चौथा सही नहीं दिया गया है, गया है। ठीक है, तो आयोग ने इस प्रश्न के लिए सभी बच्चों को एक समान एक अंक प्रदान किया गया था, क्योंकि यह क्वेश्चन ही गलत था, यानी कि क्वेश्चन तो सही था किंतु इसका जो ऑप्शन दिया गया था वह ही गलत था। इसलिए चाहे किसी भी बच्चे ने किसी पर भी टिक मारा हो, सबको एक अंक मिले थे इस प्रश्न के लिए। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच है, और यह जो पेपर आपका करवाया जा रहा है वह ऑफिशियल, ऑफिशियल आंसर की से करवाया जा रहा है, तो इसमें आप लोग कोई डाउट न रखिए कि कोई भी क्वेश्चन गलत है। आइए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं कि रुचि को तीन पेंसिलें दिखाई जाती हैं, वह देखती है कि पेंसिल क पेंसिल ख से बड़ी है और पेंसिल ख पेंसिल ग से बड़ी है। जब रुचि यह निष्कर्ष निकालती है कि क ग से बड़ी है तो वह जीन पियाजे के किस संज्ञानात्मक विकास को दर्शाती है? क्रमबद्धता, संरक्षण, सकर्मक अनुमान लगाना या फिर आपका परिकल्पना आधारित निगमनात्मक तर्क। ठीक है, तो किसमें इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, सकर्मक अनुमान लगाना, यानी कि वह जीन पियाजे के सकर्मक अनुमान संज्ञानात्मक विकास की विशेषता को दर्शाती है। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में तीसरे चरण को मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज भी कहते हैं। और इस चरण में बच्चे का जो एज होता है वह सात से बारह वर्ष होता है और इस एज में बच्चा तर्क का अधिक उपयोग करता है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार मूर्त संक्रियात्मक चरण में बालक निम्न में से क्या कर पाने के योग्य होता है? प्रतिवर्तन, परिकल्पना आधारित निगमनात्मक तार्किक चिंतन, अमूर्त चिंतन या प्रतिज्ञप्ति चिंतन। तो इसका सही जवाब है आपका प्रतिवर्तन, जिसे इंग्लिश में रिवर्सिबिलिटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रिवर्सिबिलिटी। अगर हम लोग यहाँ पर बात करें कि जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बालक मूर्त संक्रियात्मक चरण में क्या करता है? प्रतिवर्तन कर पाने के योग्य हो जाता है। अगर हम यहाँ पर बात करें प्रतिवर्तन की क्या होता है, तो एक बच्चा है जो एक से दस तक गिनती बोल लेता है, ठीक है। अब उससे कहा जाता है कि दस से एक तक वह फिर से उल्टी गिनती बोले, यानी कि पहले तो उसने एक दो तीन चार करके दस तक बोला, अब उससे कहा जा रहा है कि पहले दस से नौ फिर ऐसे करके एक तक बोलो, तो वह फिर से उसे उल्टे क्रम में बोल लेता है। अर्थात बच्चे को प्रतिवर्तन का ज्ञान है, यानी कि रिवर्सिबिलिटी का ज्ञान है, तो वह किसमें आएगा? आपके मूर्त संक्रियात्मक चरण में आएगा। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि निम्नलिखित में से कौन सा चरण लॉरेंस कोहलबर्ग द्वारा दिए गए नैतिक विकास के सिद्धांत में शामिल नहीं है? तो कौन सा शामिल नहीं है? वह है आपका अपारंपरिक चरण। जबकि लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के तीन स्तर होते हैं आपका पूर्व पारंपरिक चरण, पारंपरिक चरण और उत्तर पारंपरिक चरण। आइए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है कि एक अध्यापिका अपनी कक्षा के लिए लेव वाइगोत्स्की के सामाजिक संरचनावादी सिद्धांतों पर आधारित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया तैयार करना चाहती है, उसे निम्न में से किसके प्रयोग से बचना चाहिए? तो इसमें निगेटिव ऑप्शन को ढूंढना है, ठीक है। तो पहला है कि सामाजिक संदर्भों पर आधारित शिक्षण अधिगम की अभिकल्पना करना, यह तो सही है, ऐसा करना चाहिए। दूसरा है विद्यार्थियों के अधिगम प्रयासों का गहन अवलोकन करना, यह भी सही है, ऐसा भी करना चाहिए। तीसरा है अधिगम के आकलन के लिए मानकीकृत परीक्षाओं का इस्तेमाल, तो यही हमारा गलत है। मानकीकृत नहीं बल्कि आपको फ्लेक्सिबल परीक्षाओं का इस्तेमाल करना है, सामान्य परीक्षाओं का इस्तेमाल करना है। अर्थात आप सभी बच्चों के लिए केवल एक ही रूल अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर बात करें चौथा का कि आवश्यकता के अनुसार पाड़ का प्रयोग, अगर बात करें पाड़ की तो इसे इंग्लिश में स्कैफोल्डिंग कहते हैं, यानी कि बच्चे को टेम्परेरी हेल्प दिया जाता है, तो इसका भी प्रयोग करना चाहिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। लेव वाइगोत्स्की ने अपने सामाजिक संरचनावाद सिद्धांत में निम्न में से किसे विद्यार्थियों में अधिगम को सुसाध्य करने हेतु उपयुक्त बताया है? तो किसे बताया है? उन्होंने सहकर्मी सहयोगिता को सबसे उपयुक्त बताया है। अगर हम बात करें सहकर्मी सहयोगिता की तो यह क्या होता है? यह एक प्रकार का सहयोगी शिक्षा होता है जिसमें छात्रों को छोटे समूहों में अवधारणाओं पर चर्चा करने के लिए या समस्या का समाधान खोजने के लिए शामिल किया जाता है।
और जो आपका सहकर्मी सहयोगिता होता है, यह एक शैक्षणिक पद्धति भी होती है जिसका उपयोग वर्तमान में कक्षाओं में सीखने की सुविधा के लिए किया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है कि किसी प्रगतिवादी कक्षा के बारे में एक अध्यापिका का क्या विश्वास होना चाहिए? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री, कक्षा में विद्यार्थी अपने विविध प्रकार के समृद्ध अनुभव लाते हैं। ठीक है, क्या कक्षा में विद्यार्थी अपने साथ विविध प्रकार के समृद्ध अनुभव लाते हैं? तो एक प्रगतिवादी कक्षा में विभिन्न प्रकार के बालक रहते हैं और सबकी अपनी अपनी अलग विचारधाराएं होती हैं। इसलिए अध्यापिका का यह कर्तव्य होना चाहिए कि वह अपने बच्चों के अनुभव को समझे और उनके अनुभवों से जोड़कर ही उन्हें पढ़ाएं। इससे क्या होगा कि बालकों को सीखने में बहुत ही आसानी होगी। आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस विचारक ने इस बात को नकारा है कि वह बुद्धि एकल इकाई है कि बुद्धि एकल इकाई है और कई पृथक स्वतंत्र बुद्धियों का सिद्धांत प्रतिपादित किया है। तो हमने बहुत बार डिस्कस किया है कि सी टेट का यह फेवरेट टॉपिक है और इससे हर साल एक क्वेश्चन पूछा जाता है। आपके कौन है? हावर्ड गार्डनर। इन्होंने मल्टीपल इंटेलिजेंस यानी कि बहुबुद्धि का सिद्धांत प्रतिपादित किया है और इन्होंने बुद्धि के कुल आठ प्रकार की बात बताई है। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि खिलौने के रूप में गुड़िया मिलने पर रोहन की प्रतिक्रिया थी, मुझे यह खिलौना पसंद नहीं है क्योंकि लड़के गुड़िया से नहीं खेलते। यह किसका उदाहरण है? तो यह जेंडर से भी आपका एक से दो प्रश्न हर साल ही पूछा जाता है। ठीक है, तो यह किसका उदाहरण है? यह जेंडर स्टेरियोटाइप यानी कि जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण है। ठीक है, समाज में क्या होता है जेंडर रूढ़िवादिता की अगर हम बात करें तो जेंडर रूढ़िवादिता में किसी लिंग विशेष को कार्य विशेष से जोड़कर देखा जाता है और जो जेंडर रूढ़िवादिता होता है यह समाज को गतिहीन या फिर रुग्णता की दिशा में ले जाता है। जब बच्चे जन्म लेते हैं तभी से उनके मस्तिष्क में यह बातें डाल दी जाती हैं कि यह लड़का है और यह लड़की है। लड़कों को बाहर का कार्य करना चाहिए और लड़कियों को घर के अंदर का कार्य करना चाहिए। इसलिए जो रोहन है उसका प्रतिक्रिया है कि वह गुड़िया से नहीं खेलेगा क्योंकि गुड़िया से खेलने का कार्य लड़कियां करती हैं। तो यह किसका उदाहरण है? यह आपकी जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि एक शिक्षक एक महीने की अवधि के अंतराल में विद्यार्थियों को निबंध लिखने के लिए, लेखन के लिए कई ड्राफ्ट लिखने के लिए सहायता सहयोग देता है। यदि यह शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी के सभी ड्राफ्ट को ध्यान में रखता है और उन सभी ड्राफ्ट पर काम करने की प्रक्रिया को भी मान्यता देता है तो इस प्रकार के मूल्यांकन को क्या कहेंगे? तो इसे रचनात्मक मूल्यांकन कहेंगे। अगर हम लोग रचनात्मक मूल्यांकन की बात करें तो इसका तात्पर्य होता है कि शैक्षिक कार्यक्रम, योजना, प्रक्रिया आदि में मूल्यांकन करके सुधार किया जाए, अर्थात विभिन्न परीक्षाओं और क्रियाकलापों के द्वारा बच्चों की उपलब्धियों का मूल्यांकन इसमें किया जाता है। इसी से यह पता चलता है कि बच्चे ने कितना ज्ञान अर्जित किया, कौन बच्चा पीछे रह गया और किस बच्चे में कितने सुधार की आवश्यकता अभी है। आइए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करिएगा, जो बच्चे भी सीटेट की तैयारी कर रहे हैं उनके तैयारी में मदद मिले। तो आइए क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं कि एक बहुभाषी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए। तो भाषाओं की विविधताओं के बारे में जागरूकता लानी चाहिए और विद्यार्थियों के पसंद के अनुसार भाषा के इस्तेमाल की अनुमति देनी चाहिए। इससे क्या होगा कि कक्षा में क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के बालक आपके रहते हैं और सबकी क्या होती हैं, अपनी अपनी लैंग्वेज यानी कि भाषाएँ होती हैं। यदि टीचर क्या करे, यानी कि हम लोग क्या करें कि शिक्षक हम सभी बालक को बोले कि आप सभी अपनी भाषाओं को छोड़कर कक्षा की भाषा का पालन करें, तो इससे बच्चे में अपनी भावनाओं और रुचियों को अभिव्यक्त करने में समस्या होगी। इसलिए शिक्षक को चाहिए कि सभी बच्चों के भाषाओं का सम्मान करें और उसको अपनी भाषाओं को अभिव्यक्त करने को कहें, इससे बच्चे को सीखने में आसानी होगी। आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। बचे हुए CDP के पंद्रह क्वेश्चंस को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों अगर आप सीटेट की अपनी तैयारी को और भी बेहतर बनाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। हम यहाँ पर सीटेट के ऑनलाइन मोड में हुए जितने भी पेपर हुए हैं सभी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको करवा रहे हैं, जो आपकी तैयारी में बहुत ही ज़्यादा मददगार साबित होगा। तो आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को पहला है केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, तो यह तो गलत है। दूसरा है समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए, सही बात है। तीसरा, अधिगमकर्ताओं में समालोचनात्मक चिंतन का विकास, विकास करना चाहिए, यह भी सही है। चौथा है अन्वेषण निर्धारित और खोज आधारित होना चाहिए, तो यह भी सही है। यानी कि दूसरा, तीसरा, चौथा सही है, जबकि पहला गलत है, किंतु ऑप्शन में ऐसा नहीं दिया गया है। तो इस ऑप्शन के लिए भी आपको एक नंबर प्रोवाइड किया गया था, क्योंकि हिंदी में जो प्रश्न पत्र बना था इसका जो ऑप्शन दिया गया था वह चारों गलत था, किंतु इसका जो इंग्लिश मीडियम का पेपर था उसमें आपके चारों ऑप्शन सही दिए गए थे।
ठीक है, देखिए अगर हम यहाँ पर इंग्लिश मीडियम की बात करें जो आपका क्वेश्चन था तो इसमें देखिए पहला ऑप्शन सही था, इसमें दूसरा, तीसरा, चौथा दिया था, किंतु आपके हिंदी मीडियम के पेपर में चारों ऑप्शन गलत था, तो इसलिए जितने बच्चों ने हिंदी मीडियम से पेपर दिया था उनको एक अंक दिया गया था, किंतु जिन्होंने इंग्लिश मीडियम से दिया था, जिन्होंने ए, ए नंबर पर पहले नंबर पे ऑप्शन पे टिक मारा था, किन्हीं केवल उन्हीं बच्चों को एक नंबर मिला था, बाकी बच्चों को नहीं मिला था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों।